इस वक्त बसपा सुप्रीमो मायोती एक प्रेस कॉंफरेंस कर रही है विवस्ता कानून द्वारा कानून का राज अमन चैन वे संप्रदाइक सुहार्थ को पुने बाहल करने के साथ साथ यहां उत्तर प्रदेश में सभी प्रकार के गुंडों माफियाओं अराजक तत्वों व्या भरस्ताचारियों एवं राजनितिक अपरादिक तत्वों को कानूनी तोर पर कड़ा सबग सिखा कर वैं उन्हें उनकी असली जगा अर्थाद जेल के सलाकों के पीछे भ्येज कर तथा प्रदेश की आम जनता को शांती वे अमन चैन का वातावरन परदान करने के लिए यहां के व्यापक जनहित में अबुद बीएस्पी की सरकार बनना वे यहां मेरा फिर से उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री बनना भी बहुत जरूरी हो गया है इसके साथ साथ आज मैं मेडिया के माध्यम से उत्तर प्रदेश की जनता को ये भी विश्वास दिलाना चाहती हूं कि अब उत्तर प्रदेश में पुने मेरे निर्थित्त में ही बीएस्पी की अगली सरकार बनेगी जो पाटी की सर्व जन हिताय वे सर्व जन सुखाय की नितियों के अधार पर चल कर यहां सर्व समाज के लोगों को अमंचैन, सुक्षांती वे विकास की मजबूती परदान करने के लिए जी जांसे समर्पित होकर कारिय करेगी और इसके साथ ही यहां की जनता की आशाओं अवं अकांशाओं को पूरा करने के लिए इस बार किसी को भी नहीं बखसा जाएगा चाहे वे कितने ही बड़ी हैस्थियत का व्यक्ति क्यों नहूं अर्थात इस बार उत्तर प्रदेश की जनता को हर मामले में वे हर स्तर पर हर हाल में फिर से मेरे निर्टित में एक बहतरी सरकार जरूर दी जाएगी और अबंत में उत्तर प्रदेश में बार के विक्राल ग्रूप को लेकर यहां बड़े पेमाने पर जानमाल सडक वे रेल आदी की हो रही बरबादी के बारे में हमारी पार्टी का ये मानना है कि ये सब कुछ सपा सरकार की घोरला परवाई का ही ये नतीजा है और इस समद में ये सभी जानते हैं कि नदियों की साफ सफाई बांध वे तट बंदों आदी के निर्मान वे इनके सई रख रखाव में जो यहां बड़े पेमाने पर सरकारी लूट वे ब्रेश्टाचारी सरकार में हुआ है उसी के कारण जादा तर यहां बार काफी विक्राल रूप लेकर यहां जानमाल वे सरकारी संपतियों की बड़ी तबाही की मुखे बज़े बनी हुई है ऐसे में केबल दिखावे के लिए दो-चार अधिकारी वे इंजीनियर आदी का निलंबन आदी करना काफी नहीं होगा और इतना ही नहीं बलकि लाखो बार पीडित परिवारों की समूचित साहिता के लिए भी सपा सरकार यहां आगे नाकर लगातार निस्क्रे ही बनी हुई है इस कारण भी बार पीडितों का कस्ट और भी जादा बढ़कर जानलिवा साबित हो रहा है जबकि इस मामले में उत्तर परदेश सरकार को हर स्तर पर वे हर परकार की तबकाल समूचित विवस्ता करनी चाहिए इसके साथ इस समन्द में मेरी बीएसपी के कारे करताओं से भी यह पुने अपील है कि वे बाढ़ पीडितों को रहत पहुचाने में हमेशा की ही तरह या मानुए द्रिश्टिकों अपनाते हुए बाढ़ पीडित लोगों की भरपूर मदद करे